सो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह का ट्रांजैक्शन reels इंस्टा पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। अगर आप भी ऐसा वीडियो बनाना चाहते हो तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। सो मेरा नाम है विशाल नाथ और आप देख रहे हैं U R B Editx channel. So friends, video को एक लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हो अपनी मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुका हूँ और यहाँ पर हमारे पास है capcut ऐप बीस्ट वीपीएन। तो आपको पहले बीस्ट वीपीएन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कनेक्ट के ऊपर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको वीपीएन को कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको capcut ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको फ़ोटो सेलेक्ट करना है, जो कि आपको 17 फ़ोटो सेलेक्ट करना है। तो यहाँ से हम रश्मिका मंदाना का जो कि 17 फ़ोटो ऐड कर लेते हैं। सो यहाँ से हम 17 फ़ोटो जो कि ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको ऐड के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको एच डी पे रख लेना है। तो यहाँ से ऐड फ़ोटो के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ से हमारा जो फ़ोटो है 17 फ़ोटो ऐड हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आपको ऐड होने के बाद यहाँ पर आपको ओवरले के ऊपर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपको ऐड ओवरले पे टैप करना है और यहाँ से आपको इस वीडियो का जो प्रोजेक्ट है वो मैंने बना के रखा हुआ हूँ, तो इसको आपको टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद इसको ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ से हम ऐड के ऊपर क्लिक कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर साइड में लेके रख देते हैं। तो यहाँ पर आपको उसका जो लेंथ है वो आपको 9 सेकंड पे रख लेना है। तो यहाँ से हम 9 सेकंड पे रख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर बैक होना है और यहाँ से आपको ऐड ऑडियो पे क्लिक कर लेना है। ऑडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इस वीडियो का लिंक भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद इसको भी ऐड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इंपोर्ट साउंड ओनली पे टैप करना है और यहाँ से आपका जो साउंड है ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपको जो इसको देख देख के आपको जो कि ट्रिमिंग कर लेना है। तो यहाँ से हमारा जो फर्स्ट फ़ोटो है वो हम 2 सेकंड पे रख लेते हैं। तो यहाँ से हम फ़ोटो के ऊपर क्लिक करके यहाँ से आपको 2 सेकंड पे रख लेते हैं। तो जैसे मैं कर रहा हूँ कुछ इस तरह से आपको करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेकंड फ़ोटो को 0.6 सेकंड पे रख लेना है। तो यहाँ से हम 0.6 पे रख लेते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको सारे फ़ोटोज़ को जो कि ट्रिमिंग कर लेना है। तो ये नेक्स्ट फ़ोटो को 0.5 सेकंड पे रख लेते हैं। सारे फ़ोटोज़ को ट्रिम करने के बाद आपको दिखाता हूँ। सो यहाँ पर आपको ट्रिमिंग करने के बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट में आ जाना है और यहाँ से आपको ओवरले के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ऐड ओवरले पे क्लिक कर लेना है।
और उसके बाद यहाँ पर आपको जो कि वीडियो के वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, आप जाके डाउनलोड कर लीजिए। तो यहाँ से हम इस वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ से आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद इसको कुछ इस तरह से आपको डबल फिंगर से जूम करके इसका जो जूम से फुल स्क्रीन कर लेना है। तो यहाँ से हम फुल स्क्रीन कर लिया। उसके बाद इसके ऊपर टैप करके यहाँ से आपको स्पेलिस पे टैप करना है और यहाँ से आपको डार्कनेस पे क्लिक कर लेना है। तो कुछ इस तरह से आपको जो कि देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको टिक कर देना है और यहाँ से हम इफ़ेक्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। करने के बाद यहाँ पर आपको वीडियो के इफ़ेक्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो कि शेक वाला इफ़ेक्ट दे देना है। तो यहाँ से हम शेक इफ़ेक्ट को ऐड कर लेते हैं। उसके बाद इसके ऊपर फिर से टैप कीजिए। उसके बाद इसका इंटेंसिटी को ट्वेंटी पे रख दीजिए या फिर फिफ्टीन में रख दीजिए। तो यहाँ से हम फिफ्टीन में रख देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद इसका जो लेंथ है वो आपको टू सेकेंड में रख लेना है। तो यहाँ से हम टू सेकेंड पे रख लेते हैं। उसके बाद आपको फिर से वीडियो इफ़ेक्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके यहाँ से आपको ब्लैक फ्लैश को ऐड कर लेना है। तो यहाँ से ब्लैक फ्लैश को ऐड कर लेते हैं। उसके बाद इसको, इसके ऊपर फिर से टैप करना है और इसका स्पीड को हम थोड़ा सा कम कर लेंगे। तो ट्वेंटी पे रख देते हैं। तो यहाँ से हम ट्वेंटी पे रख दिया। उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से इसको जो कि टू सेकेंड में रख लेना है। तो यहाँ से हम टू सेकेंड पे रख लेते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको वीडियो जो कि इफ़ेक्ट लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एनिमेशन के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ से आपको माइनस वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको ब्लैक फेड के ऊपर टैप करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अप्लाई टू ऑल कर देना है। तो यहाँ से हम अप्लाई टू ऑल कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर टिक कर देते हैं। तो हमारा जो वीडियो के सारे वीडियोस में ये ब्लैक फेड ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपको सेकंड फ़ोटो में आ जाना है और यहाँ से आपको फ़ोटो के ऊपर टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एनिमेशन ऐड कर लेना है। तो यहाँ से एनिमेशन के ऊपर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ से आपको कॉम्बो पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो कि फ़ोटो के जो प्रोजेक्ट है उसको देख देख के आपको एनिमेशन दे देना है। तो यहाँ से हम एनिमेशन को ऐड कर लेते हैं। एनिमेशन पेंडुलम वन के ऊपर जो कि टू में आपका पेंडुलम वन देना है। तो यहाँ से हम पेंडुलम वन को दे देते हैं और सेवनटीन फ़ोटो में आपको पेंडुलम टू रख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको टिक कर देना है, ऊपर क्लिक करना है और ये जो वीडियो प्रोजेक्ट का फ़ोटो है उसके ऊपर टैप करना है। उसके बाद इसको डिलीट कर देना है। तो उसके बाद बैक होना है और यहाँ से आपको वीडियो जो कि कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ से हम स्टॉप करके एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो वीडियो है एक्सपोर्ट हो जाएगा। सो, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।